Vilgax इतना ज़्यादा पावरफुल है कि उसने अपनी तलवार की एक ही धार से क्रोमा स्टोन को डिस्ट्रॉय कर दिया और इतना ज़्यादा पावरफुल है कि उसने दो दो न्यूक्लियर एक्सप्लोजन को सहा तक है। और कुछ लोग तो ऐसा भी कहते हैं कि Diamond head Vilgax को नहीं हरा सकता, बल्कि जो Vilgax है वो Diamond head को एक ही बार में हरा सकता है। Diamond head और Vilgax की पावर का आपको पता नहीं है।
और अगर
बात करें Ben 10 vengeance of Vilgax part 2 में, जहां पर Diamond head ने Vilgax को डिफीट किया था, तो कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि वहां पर जो Vilgax है वो जानबूझकर Diamond head से डिफीट हुआ था। तो आज की वीडियो में हम ये सब रात से पर्दा उठाने वाले हैं कि आखिर उस दिन हुआ क्या था और Diamond head कैसे जीत गया या फिर Vilgax कैसे हार गया। और मैं वीडियो में आपको बता दूं कि ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूं क्योंकि मेरी पिछली वीडियो जिसमें मैंने कहा था कि Vilgax वीक था Diamond head से उस समय, इसलिए जो Diamond head है वो जीत गया था Vilgax से। लेकिन इस वीडियो में शायद आपको कुछ अलग जानने को मिलेगा, इसलिए वीडियो पर एंड तक बने रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए जानते हैं क्या Vilgax जानबूझकर Diamond head से हारा था या नहीं।
इसे
सीक्रेट को जानने से पहले हमें जानना होगा कि इससे पहले Vilgax ने आखिर किन किन अचीवमेंट्स को हासिल किया है। तो यहाँ पर जो पहली अचीवमेंट आती है वो है कि Vilgax ने 10 दुनियाओं को जीता था, यानी कि 10 दुनियाओं के सबसे पावरफुल सुपर हीरोज को हराया था। और हराया ही नहीं था, उनके जो पावर्स थे उन्हें भी एब्जॉर्ब कर लिया था अपनी मशीन के थ्रू, जिसका ये मतलब है कि जो Vilgax है वो 10 गुना पावरफुल हो गया था अपने नॉर्मल फॉर्म से। तो 10 दुनियाओं को हराने के बाद आखिर हुआ क्या? तो 10 दुनिया को हराने के बाद जो Vilgax है उसकी एक छवि बन गई थी पूरे यूनिवर्स में। पूरे यूनिवर्स में सारे लोग या सारे एलियंस उससे डरने लगे थे और कोई भी प्लेनेट Vilgax का सामना नहीं करना चाहता था क्योंकि Vilgax इतना ज़्यादा पावरफुल हो चुका था। एंड इस इवेंट से Vilgax को काफ़ी ज़्यादा फायदा भी हुआ था और यही वो इवेंट था जो उसकी हार का रीज़न भी बन चुका था। तो चलिए जानते हैं आखिर Vilgax क्यों हारा। अब ध्यान करने वाली बात यह है कि आखिर Vilgax हारा क्यों। इतना बड़ा वॉरलॉर्ड जिसने 10 दुनिया को हराया और इतना ज़्यादा पावरफुल कि उससे पूरा यूनिवर्स डरने लगा था, आखिर वो Diamond head से हारा तो हारा कैसे?
तो
सबसे पहले अगर बात करें तो Vilgax के अंदर एक सेंस ऑफ रिस्पेक्ट नाम की चीज़ है, यानी कि गाइज उसे अच्छा लगता है जब कोई उसकी रिस्पेक्ट करता है और उसे बहुत अच्छा लगता है जब कोई उसकी हेल्प करता है उसके गोल्स और अचीवमेंट्स को हासिल करने में। I know कि आप लोगों को सेंस ऑफ रिस्पेक्ट का मतलब समझ नहीं आया होगा, बट मैं आपको एक्सप्लेन करके समझा दूंगा और आपको समझ आ जाएगा। जो Vilgax है वो अर्थ पर आया, लेकिन अकेला नहीं, पूरी सेना लेकर आया था, पूरी फौज लेकर आया था, क्योंकि ये पूरी तरह से निश्चिंत था और पूरी तरह से कॉन्फिडेंस था कि वो Ben 10 को हरा देगा और उसके रास्ते में कोई भी बड़ी प्रॉब्लम नहीं होगी। और यहाँ पर Vilgax को पता था कि दाव पर क्या क्या लगा है। अगर आपको भी पता नहीं तो मैं आपको बता दूं कि दाव पर लगा था पूरे यूनिवर्स में जो उसने रिस्पेक्ट हासिल किया था 10 दुनियाओं को जीत कर, और साथ ही साथ वो 10 दुनियाएं भी उसके हाथ से चल जाती है अगर वो इस बैटल को हार जाता। ये बिल्कुल उसी तरह से है जैसे आप अगर कोई सट्टा लगाते हैं जिसमें आपने 1 करोड़ रुपए लगा दिए हैं और आपको पता है कि मैं हार भी सकता हूं और जीत भी सकता हूं। ऐसी सिचुएशन में आप हार नहीं मानेंगे, आपको पता होगा कि आप हार जाएंगे लेकिन आप कोशिश जरूर करेंगे।
और
Vilgax ने भी वही किया, उसे पता था अगर वो हार जाएगा तो उसके हाथ से सब कुछ चला जाएगा इसलिए गाइस यहाँ पर ऐसा कोई भी सवाल नहीं उठता जिसे लगे कि Vilgax Diamond Head से जानबूझकर हारा हो, because कि जो Vilgax है वो कोई छोटा मोटा आदमी नहीं है कि वो ऐसे छोटे से चमत्कार देखकर डर जाए। पॉइंट नंबर 2, ओमनिट्रिक्स का सेफ मोड। ओमनिट्रिक्स के सेफ मोड के बारे में आखिर किसको पता नहीं हुआ, बट कुछ लोगों को पता नहीं होगा तो मैं उनको बता दूं कि ओमनिट्रिक्स का सेफ मोड ऐसा मोड है जो Ben 10 को कभी मरने नहीं देगा या फिर उसे कभी हारने नहीं देगा, कुछ भी कह सकते हैं। और ये मोड हमेशा Ben 10 को बचाने पर ज़्यादा फोकस रहता है। और जब Vilgax ने क्रोमा स्टोन को डिफीट कर डिस्ट्रॉय कर दिया तो ओमनिट्रिक्स के सेफ मोड ने Ben 10 को Diamond Head में ट्रांसफॉर्म कर दिया। फैक्ट की बात यह है कि आप सभी लोगों को पता है कि जो ओमनिट्रिक्स है वो बेन को कभी गलत एलियन नहीं बनाता, बल्कि वही एलियन बनाता है जो सिचुएशन में उसके सबसे ज्यादा काम आएगा। और मेरी इस बात से जो जो पर्सन एग्री करते हैं वो प्लीज comment में बता दें कि वो एग्री करते हैं कि जो Ben 10 है उसे ओमनिट्रिक्स हमेशा वही एलियन बनाता है जो उस सिचुएशन में उसे सबसे ज्यादा काम आएगा। और अगर किसी को डाउट है तो मैं उन्हें एक एग्जांपल देता हूं कि Ben 10 Omniverse में जब Ben 10 को एलियन एक्स की जरूरत थी तो ओमनिट्रिक्स ने बेन को गूप, अपग्रेड या वेबिक जैसे एलियन नहीं बनाए, बल्कि वही एलियन बनाया जो उस सिचुएशन में उस एक्सीडेंट को या फिर उस घटना को रोक सकता था, यानी कि एलियन एक्स। तो ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि ओमनिट्रिक्स के सेफ मोड ने Ben 10 को बचाने का सोचा और इसीलिए उसने Ben 10 को एलियन एक्स में ट्रांसफॉर्म कर दिया, क्योंकि हम सभी को पता है कि जो एलियन एक्स है उस पर एनाहिलाक का कोई भी असर या इफेक्ट नहीं होता है। तो ये बात यहाँ पर मैं प्रूव कर चुका हूँ कि जो ओमनिट्रिक्स का सेफ मोड है वो Ben 10 को सही एलियन बना देता है अकॉर्डिंग टू सिचुएशन, यानी कि उसकी सिचुएशन में जो एलियन उसके सबसे ज्यादा काम आएगा ओमनिट्रिक्स का सेफ मोड उसे वही एलियन में बदल देता है। जब Vilgax ने क्रोमास्टोन को डिस्ट्रॉय कर दिया तो उसके बाद ओमनिट्रिक्स के सेफ मोड के पास ऐसे बहुत सारे एलियन थे जिनमें वो Ben 10 को ट्रांसफॉर्म करवा सकता था, चाहे वो वेबिक हो या फिर कोई और एलियन, लेकिन उसने Diamond Head में उसे ट्रांसफॉर्म कर दिया क्योंकि Diamond Head उस समय एबल था कि वो Vilgax को डिफीट कर सकता था। और अगर कुछ लोगों को समझ नहीं आया कि मैंने क्या कहा तो मैंने शॉर्टली में कह दूं कि जो ओमनिट्रिक्स का सेफ मोड है उसे उस समय Diamond Head बिल्कुल सही एलियन लगा जो Vilgax को डिफीट कर सकता था, इसलिए उसने Ben 10 को Diamond Head में ट्रांसफॉर्म करवा दिया। सो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। एंड गाइज अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए क्योंकि बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगी है। और साथ ही साथ एक और बात गाइज कि हर कोई यूट्यूब चैनल मत देखिए क्योंकि आजकल सब आपका चूतिया बनाकर जा रहे हैं। और मैं आपको रिकमेंडेड करूंगा कि आप Omnistar या Anime sword या Megazord X के वीडियोस पर ज़्यादा फोकस करें, उनके पास फैक्चुअल वीडियोस ज़्यादा होती हैं। Thank you and have a nice day guys.